हेलो हाई वरीवन दिस इस इंजीनियर निखिल पांडे वेलकम तो यूटूब चैनल में टार इंजीनियर तो टोड़े वीडियो अबाउट दा ओपनिंग रेंग और टॉजिंग रेंग आफ टॉप टेन एंटिस ऑफ इंडिया तो लेट्स डाइव इन तो बच्चो एज वी नोग की जेडवल इमेंज के रिजल्ट आउट हो चुके हैं ठीक है अब हमारे को यह चंता से अतार है कि हम विद्धे हैल्प आफ जेडवल इमेंज आपको यह बताओंगा कि उसका जो है ओपनिंग रेंग क्या रहेगा जिससे आपको जो है एक आइडिया मिले कि आप जो एडिमिशन लेना चाह रहे हो जिस भी आपकी फिर्वेवल इनाइटी कॉलेजेस में क्या आप उसके जो आपका रैंक है उससे लाइक कर रहा है की न किसी को कटेगरी वाई से कर किसी तरीके को को डाउंट हो तो कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करिएगा ठीक है अब तो टॉप 10 नाइटी में आता है वच्चों तो सबसे जादा जो चीजे देखी जाती है कि आप कि इस ब्रांच को सीख करना चाहते है उस ब्रांच से को अच्छा डाटा मिश सके अपने कॉलेज को चूस करने के लिए ठीक है तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं तो जो नंबर वन है टॉप नाइटी में वह हमारा नाइटी ट्रिजी और जो नाइटी ट्रिजी है उसकी निर्फ रैंकिंग है 11 11 और इसका जो ओपनिंग रैंक है होम स्टेट में वह है 499 और इसका क्लोजिंग रैंक जो है वह है 18409 अब अगर हम अधर स्टेट की बात करें तो इसका ओपनिंग रैंक है 12496 और सबसे ज़्यादा जो डिमांडिंग है इस एनाइटी में जो ब्रांच किये हो है सॉफ्ट्वेर के प्यूंकि बहुत बहुत फिरिन पेकेज यहां से जो है और प्लेस्मेन जो है आप को यहां से मिलता है ठीक है अब हम नेग्स्ट क्लोजिंग की बात करें वो है NID राउ के लागे तो राउ केला के जो है हमा account है NIRF रैंकिंग है वो 1.5 और इसका जो होमिस्टेट सेंग यह वह है 3024 और इसका जो क्ल बाते हैं वो है सूरतकाल शूरतकाल की जो NIRF ranking है वो है 21 इसकी होम state में जो है इसकी opening rank है आपकी 306 और closing rank है आपकी 21025 और अधर state में अगर हम बात करें तो इसकी opening rank है 666 और इसकी closing rank है 14846 next हम बात करें एन आइटे वारंगल की तो उसकी जो है NIRF ranking है और होम स्टेट में इसकी ओपनिंग रेंकिंग है 850 और क्लोजिंग रेंक है 21298 अदर स्टेट में इसकी ओपनिंग रेंक है 1126 और क्लोजिंग रेंक है 14833 अब फिफ्ट जो हमारा NIT है वी-नाइटी नागपुर, इसकी जो NIRF ranking है, वो है 3-1 और home state में इसकी opening ranking है 2180 और इसकी जो closing rank है, वो है 21980 और other state में हम बात करें तो इसकी opening rank है 1593 और closing rank है 20907, ठीक है, तो बच्चों भी तक मैं जितने college की बाद बाद आरहा हूँ, इसमें salary package बहुत अच्छा है और placement की जो है 100% जिसमें जो है placement होता ही होता है बच्चों का ठीक है due to some reason किसी करना हो एक अलग बात है अब next हमारे NIT के बात करते है कुरुक छेत्र की तो कुरुक छेत्र की जो NIRF ranking है वो है आपकी 43 इसका जो home state पे opening rank है वो है 3481 और जो closing rank है वो है double to 584 अगर हम other state की बात करें तो इसमें opening rank है 3109 और closing rank है हमारा 20348 अगर हम बात next college की करें VNIT की तो NIT दुरगापर की जो है NIRF ranking है वो 47 बच्चों सबसे जादा जो है जो पिछले साल इसमें जो demand गई है और जिसका सबसे जादा opening rank कम रहा है वो है EC ना की CS अधर जितने भी तक मैंने college की बाते कर रहे सबसे जादा demanding रहा है CS का तो अगर EC में अगर कोई बंदे हैं जिनको interest है तो दुरगापू से बहुत जादा इसकी demand रही है तो इसका NIRF ranking है 47 और इसकी home state पे opening rank है 4597 और closing rank है 28683 similarly अगर हम other state की बात करें तो इसकी 3881 इसकी opening rank है और closing rank है 22979 next हम बात करते हैं हमारी MLIT अलाहाबाद की अलाहाबाद की जो हमारी NIRF ranking है 48 बच्चों यहां से सबसे जादा package उठा था CS का next year है ना तो salary package बहुत ही जादा high गया था इसमें placement का अब इसकी अगर हम home state की opening rank की बात करें तो opening rank है 3502 और closing rank है हमारी 20253 similarly इसकी जो other state की जो ranking है वो है 211 और closing rank रही है 15463 और आपकी जो last में जो जैपूर है जैपूर का जो है NIRF है 52 और आपकी जो home state में इसकी opening rank है 1372 closing rank है इसकी 17437 और other state की बात करें तो इसकी opening rank है 1934 और closing rank है 19024 तो बच्चों जितनी भी मैंने आपको टॉप 10 की जो एनाइटीज बताई है इसको आप देख लीजिए अगर आपको मालने जिए किसी भी बच्चे को other than कोई और branch है सी है मैंने आपको एक मोटा मोटी बता दे कि इतना इसका minimum से minimum opening rank है और इतना maximum इसका closing rank रहा हुआ है अगर आपको किसी particular branch को लेकर डाउट है कि सर मुझे software में चीए मुझे mechanical में चीए सर मुझे bio technology में चीए मुझे electrical में चीए मुझे EC में चीए और any other किसी भी branch के बारे में अगर आपको जानना है you can easily comment on my comment box and we will provide your we will provide your answer okay I hope you find this video helpful if you found this video helpful please like my video subscribe my channel and don't forget to smash the bell icon so that you get notified and share as much as you can till then bye bye